नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राम और आपके अपनी यूट्यूब चैनल स्टॉक मार्कट साइकलोजी के विकली इनल्सिस वीडियो में स्वागत करता हूँ दोस्तों डिस्क्लेमर है कि हम अपने विडियो में देखें कोई ज्यादा मिर्च मसाला आएड नहीं करते हैं इसलिए हो सकता है कि विडियो आपको थोड़ा सा जो लॉंग लगे और बोले लगे लेकिन मैं ही आपसे एस्पेक्ट रता हूँ कि आप जो भी यूट्यूब पे हैं यहां पे सीखने पे आए कि आपको क्या सिखना है और इस चैनल पे एगजक्ट हुआ ही डेटा बता जाजता है और एगजक्ट इनल्सिस बता जाता है जो मार्केट में हो रहा है जो बड़े प्लेयर का पोजिशन बना हुआ है तो मैं आज़ा करता हूं कि आपको जो है अच्छा लगेगा वडियोस डेटा बिशिस पर समझेंगे तो आपको मार्केट का डिरेक्शन पता चलेगा और मैं होप करता हूं कि आप मार्केट के लिए बहुत सिरियस हैं तभी आप वीडियोस देख रहा हैं तो आप इस वीडि से नीचे आएगा और उपर जाएगा तो क्या लेवल रहेगा नीचे आएगा तो कौन से लेवल पर आएगा ये सब सारी चीज़े हम बात करें तो आप इस वीडियो को अंतर जरूर देखिएगा अगर आप इस चैनल पर नए है तो एक बार सब्सक्राइब कर दीजे इस च क्लाइंट का, FIAE का, PROE का और DIAE का ये चार डेटा हमारे पास आता है इनका क्या पॉजिशन रहा है फ्रैडे के दिन मंडे को ये क्या करना चाहते है चारो प्लियर अभी हम बात करेंगे एक एक करके तो फ्रैडे के दिन क्लाइंट्स ने क्या किया है देखिए 1565 कॉन्ट को ऊपर ले जाने में फ्यूचर में ऊपर ले जाने में लगा है अब पैसे की बाग करते हैं यहां पैसे से ही चलता है और सारे लोग यहां पैसे ही कमाने के लिए आते हैं बिना पैसा का कुछ नहीं है तो अगर भाई कर रहा है तो भी उसमें पैसा लग रहा है सेल कर रहा है फिर भी महाँ पैसा लग रहा है इस चीजों को आप समझिए तो अगर इन्हें 1500 कॉंटिटी बाई किया तो क्या इनका पैसा यह लग रहा है कि हां मार्केट यहां से उपर जागा तभी इन्हें बाई किया अब हम यहां पे FII का डेटा देखते हैं FII ने क्या किया जो उनके पास लॉंग कॉंटिटी था उसमें से 6600 बाउन कॉंटिटी सेल किया यह नहीं वो कभी बाई करके गया थे तभी सेल किया means उन्होंने प्रॉफिट बॉग किया जो उनके पास पोजिशन था वह यहां पे इ यह बोक कर रहा है अपना प्रॉफिट उपर मार्केट को रखके यहां यहां से निफ्टी या फिर इंदिया मार्केट और उनके अज यह नहीं मेव लोग नहीं ैल्या सकता है अगर किसी स्टॉक में पता हुआ लेकिन ये सोट कर रहे हैं यानि मार्कित में वह स्लाइटली बेर्डिस हो रहे हैं इस चीज को समझ किविए J पैसा लागा मतलब बेडिस हो रहा है यहां संट थो adds की Já या market को नीचे लाने के लिए उन्हें पैसा market में डाला अम बात करते हैं pro के प्रोव के पास देखे 20,000 quantity sort था 20,000 quantity उन्होंने यहाँ पर जो है वो 4,500 quantity close किया उसमें से क्या किया हुँने 831 quantity उन्होंने long किया 831 कॉंटिटी और 3600 कॉंटिटी उन्होंने जो सौट था वो प्लोज किया यानि ओमर्वल बेसिस पी वो यहाँ पे जो सौट करके गए थे उन्होंने अपना यहाँ पे स्लाइटली लॉस बुक किया लेकिन यह हमें फ्यूचर का डाटा है इसको हम कैस के ऑप्शन से भी मैच करेंगे तो इन्होंने यहाँ पे अगर आप सिर्फ अगर फ्यूचर के अनल्चेस करते हैं तो लग आप कर गया है याुना फ्यूच ऑना चाहिए लेकिन अगर नेंज़ गया बात कर बाइस है और हमारे प्रो का भी बाइस बाइस है अब यहाँ पर FIA का भी बाइस बाइस है हम options के data की बात करते हैं option में देखिए कि जो clients के पास आठ तरीक हो था एक लाख त्रीसट जर्व कॉंटिटी क्या था वन लाख 63,000 उन्होंने call की जो है writing की थी यानि call वो write करके गए थे call को sell करके गए थे उसमें से Friday कि उन्होंने पूरे के पूरे कभर कर लिया जो भी write किये थे 1,86,000 उन्होंने net basis जो है वो आपको call की buying कर ली तो एक सो एक लाख तिरासी हजर quantity से अगर आप 1,63 माइनस करते हैं 1,86 तो आपको 22,892 contract आता है यानि इतना contract वो long करके गए उनके पास जो writing थी वो close करके buying में आगे पूरे के पूरे suppose that मेरे पास अगर 100 quantity मैंने sale किया है तो मैंने 120 quantity buy कर दिया तो मेरे 20 quantity positive में हो clear है यानि यहाँ पर वो bullish हो गए अब यहाँ पर उनकी जो put की यह आपको call किया यह दो पर हो यहाँ पर यह put की देखिए put की पोजिशन क्या थी put में इनका 1,73,000 quantity put की writing किया था में यानि वो market को उपर ले जाने के लिए put की writing की थे उन्होंने उतना quantity में 1,77,000 और quantity write कर दिया Friday के दिम क्या होगा उनका 3,42,000 quantity पूरा हो गया writing में यहाँ पर fully bullish हो गए वो जो call की writing के वो उन्होंने close कर दिया put की writing कर दी fully bullish हो गए और यह future में भी buy करके गए तो हमारे clients दोनों data है पर fully bullish अब हम यहाँ पर FII के बात करते हैं FII के पास लगए 2,00,000 quantity call की बायंती उसमें से उन्होंने 62,000 quantity close कर दिया यह positive में उन्होंने अपना profit booking कर लिया यहाँ पर Profit booking किया 1,37,000 अभी इनके पास position है 1,37,000 बाइशन अभी इनका बचा हुआ है और आप देखें कि इनके पास इसके जो है उसमें क्या किया अगर आप तीमों इस पैसे के बायत करें इस वाले data को इससे और इससे मैच कर यह चारों डटा तो कहां आपको लगेगा इन्होंने call की जो बायंग थी वो close कर दी put की बायंग कर ली यहां पर भी बैरिस हो गए जो long था वो भी close कर दी यह short कर दी यह तो यहां future में इनके बैरिस हो गए अब हम यहां प्रो की बात करता है प्रो के पास देखे 36,000 क्वंटिटी जो है वो कॉल की राइटिंग थी उन्होंने call राइट करके गए थे फ्राइडे के दिन उन्हों एक लाख 24,000 और क्वंटिटी राइट कर दिया एक लाख 24,000 राइट कर दिया तो उनका नेट बैसिस पर 161,000 राइटिंग हो गया यहां पर इनका पैसा कहां मार्केट को नीचे ले जाने में लग गया अगर वो कॉल की राइटिंग किया इतना इनका देखिए 72,000 राइटिंग था 72,000 राइटिंग कर रहे थे फ्राइडे के दिन उन्हों पूरे के पूरे क्लोज करके 13,000 कॉंटिटी बाइट में आ गया है वो बाइट बहुत कम करते हैं आप यह देखाऊंगे कि प्रो बिल्कुल बाई कम करते हैं जब प्रो बाई कर आजरता है तो उस डिरेक्षिन में मार्केट जाता है दोस्तों तो आई जिवर्ल आपको इस सिम्पल डेटा से एक दिन पहले पता हमार्य चालता है कुछ लागा कि बड़े प्लियर की क्या activity होटी हो करना क्या चाह रहा है दोस्तों आप यहां पर देखें तो बड़े प्लियर क्या करना चाह रहा है और छोटे प्लियर क्या करना है रिटेल ट्रेडर क्या करना चाहते हैं आप अगर options में बात करें तो यह future में यहां पर प्रोव ने क्या किया है वो मैंने आपको फ्यूचर का ओप्संस में देखिए क्लाइंट ने क्या किया लेकिन वह बुलिस है यहां पर फुली बुलिस हो गया है यहां पर फुली बुलिस हो गया है और प्रो ने क्या किया है अब इसको हम ऑप्संट चैन में क्या अक्टिविटी होई है तो यहां पर हमने देखा कि कॉल की राइटिंग किस ने किया है कॉल की राइटिंग हमारे प्रूद रहा किया गया है तो यहां आप इस डेटा को जब मैच करेंगे तो यह 500 पर भी अब इस नहीं आगा देखिए पांसो पर इनका असी हजार कॉंटिटी बिल्डफ हुआ है तो यह आपको पांसो छे सो और साथ सो यहां पर बड़े पिलर के एक्टिविटी चल रही है किंकि आप यह देखें कॉल साइड में ही हमारा यह जो है यह आपको जो बीट पिलर कह अपर डीक्ति आपको अलवज एक्टिव हैं यह वाली आप Дेटकें तो यह कॉल और में आपको दिखा रहा कहां पर बड़ा नंबर यह नंबर हमें दिखा रहा कि आपको जो अठाराजागर चार सो पे पांसो पर शे सो पे खांसो ऐसा कोई बीग एक्टिविटी नहीं है, वह पोजिशन क्लोज कर रहे हैं, आप देख सकते हैं, आप हम यहाँ पे देखें, कि पुट की एक्टिविटी कहां पे 18,500 के पास, कोई भी आपको ATM के पास एक्टिविटी नहीं चल दगी, इनकी 18,100, 18,200, यहां पे 18,400, इस एक्ट पोजिशन आप सिर्फ वो फ्राइडे के दिन बनाया गया और 111 लाख में आप इस एक्टिविटी उपर तीन से चार लाख सिर्फ इसी एटियम के पास राइटिंग किया है तो है नहीं यह मज़दार वाग यह हमें इस सीट यह इंडिकेट कर देता है और दखें कि जो आपक तो डेटा के बेसिज पर आप यह बता सकते हैं कि मार्केट में अक्टिविटी क्या रहने वाली है बड़े प्लेर कहां पर एक्टिविटी है और आपको यह आई भी भी इंडिकेट करना आए जो आई भी का नमबर है कि मार्केट और ज़्यादा उपर जाने के चांसेस नह है इसको हम प्राइज अक्षन पर देखेंगे कि कहां पर एक्टिविटी बड़ा हो रहा है अब हम इसको एक बड़ बैंक निफटी का भी डेटा देख लेते हैं तो मैं आपको बैंक निफटी का ओप्शन चाहिए हहां पर सेलेट करता हूं और और रेफेरेस करता हूं क्यों पिल्कुल ही नहीं नीचे आया लेकिन बड़े पिलर की आप देखें तो यह 43,700, 43,800 इस दोनों के पास बड़े पिलर की यहां पर एक्टिविटी ज्यादा है 55,000 52,000 40 यह ऐसे पूरे बड़े नंबर यह है और यह नंबर आप देखें तो यह call side बड़ा नंबर है है ना यह बड़ा नंबर यह बड़ा नंबर मींस है वहाँ पर यह बड़ा नंबर हमने यहाँ पर डाल रखा है जो CY by NT CY by NT आप करेंगे तो यह नंबर आएगा इस नंबर के अधाहर पे आपको यह पताते लिए कि बड़ा प्लेर call side active है या put side active है और यह आपको IB indicate कर देगा कि वह क्या कर रहा है राइट कर रहा है या फिर buy कर रहा है तो यह आप देखें यह 9 नंबर माइनस में में यहाँ राइ कर रहे हैं तो यह बहुत मज़दार बात है आपको यह NTA और सिवाई से आप पुरा नंबर निकाल सकते हैं और देखें आप कि जो pain है वह आपको second pain हमारा 3,500 के पास है यह नंबर नीचे shift हो रहा है तो यह market का direction हमें decide कर रहा है कि market नीचे के तरफ जाने वाला अपने आप मार्केट में बायस मत होई है यह data के अधार पर trade करेंगे तो आपको पता चल जागे कि market में क्या activity रहने वाली है bank nifty में देखें तो 5,26,000 call side 2,56,000 put side यहनि call side बड़ा number बना है ज्यादा ही number add हुआ है और वो number कहाँ पर add हुआ है 43,700, 43,800 और 43,44,000 के पास यहाँ पर राइटिंग किया गया है बड़े प्लियर तरह राइटिंग किया गया है तो यह data हमें बिल्कुल यहाँ से बियरिस इंडिकेट कर रहा है आप अगर मंतली में भी देखें 29 में तो भी आपको activity call में ही देखने को मिलेगे कहाँ पर देखिए यह जो आपको activity है 120, 157, 214 यह बड़ा number कहाँ पर call side है और same जो है वो हमारा pain भी इंडिकेट कर रहा है second pain के नीचे जा रहा है और यह activity यहाँ पर ज्यादा हो रहा है तो overall यह data इंडिकेट कर देगा कि market मे कहाँ पर position बनाना है आपको क्या करना है तो चलिए हमें इसको price action पर देख लेते हैं कि कौन से label पर हमें trade करना है कौन से label पर हमें trade करना है कैसे trade करना है तो मैं आपको भी जो है आज थोड़ा सा मैने modification किया है 12 December के लिए क्या है market closing आपको 43,004 18,496 के पास है यहाँ यहाँ market close किया है तो यहाँ देखें आप बिल्कुल यह support के पास market ने close किया है यहाँ से अगर उपर जाएगा तो हमारा first जो है कहां तर टच हो सकता है first हमारा target कहां से हो सकता है उपर में तो यहाँ अगर उपर होता है 18,500 के पास तो market एक बार 560 को touch कर सकता है यह फिर दूसरा target हम this point नीची आ जाता है यहने 480 के नीची आ जाता है market 480 के जैसे नीची आता है तो market का आपको पहला target 18,420 का और 340 का हो तो यह हमारा निफ्ती का level रहेगा आज हमने थोड़ा VWM और BWMA की बात करेंगे तो आप अगर BWMA भी देखें तो बिल्कुल अभी market है और रजिस्टे candle है वो नीचे है candle VWM के नीचे है तो maximum आपको 552 तक जाने के chances है market जो हमारा पहला target है निकल के आ रहा है तो यह हमारा निफ्ती का level रहेगा और हम इसी पर trade करेंगे Monday को दोस्तों data देखते हुए जैसे 510 के उपर निकलता है तो एक बार 560 के लिए हम long होगे maximum वहाँ पे client ज सही रास्ते में जा रहे है तिर वहाँ से एक heavy short आ जाएगा लेकिन हमें तो नहीं लगता है कि market मंडी को आपको ऊपर खुलेगा इक market को नीचे ही खुलेगा 480, 490 या 470 के पास खुले और फिर 420 तक 340 तक market लाए जागा यह मेरा personal हुई है अब हमें पर bank nifty को देखते है bank nifty में देखिए थोड़ा सा बुलिस्ता bank nifty नीचे आया नifty के करण और फिर market bank nifty उपर लेके आगा तो अभी closing 43, 633 के पास है उपर में जाता है तो maximum पहला target हमारा 43, 750 का होगा यह level 43, 750 का है यहाँ से यहाँ से अगर 640, 650 के उपर जाता है 650 का यह तो 750 तक जा सकता है bank nifty उसके बाद 860 तक यह target first target है second target आपको second target यहाँ पर अगर bank nifty नीचे आता है यानि 600 के नीचे अगर trade करने लगता है तो फिर target उसका 480 का और 340 का हो जाएगा यह आपको bank nifty का target रहा जाएगा जैसे ही 600 के नीचे ट्रेड करेगा bank nifty यानि इस WF Bmap के नीचे ट्रेड करने लगता तो आपको पहला target इस आपको यह level तक आ जाएगा 480 फिर 340 का level हो जाएगा यह हमारा bank nifty का level रहा अगर आप weekly में भी देखें तो यह weekly में निफ्टी का निफ्टी का weekly में यह बिल्कुल अभी जो top बने हाँ उसी के पास है यानि आपको 18,596 यहाँ पर top है लेकिन यह candle अभी जो बन रहा है वो slightly आपको बेरी से candle slightly तो अगर जैसे closing आपको 18,496 का आज closing दिया इस closing के नीचे 480 के नीचे अगर trade होने ले गया तो फिर हमारा first target जो मैं आपको बताया था कि आपको फिर first target विल्कुली नीचे आपको 18,100,800,200 का वो दिखने लगेगा निफ्टी में बैंक निफ्टी में भी दोस्तों यहां पर बुली से लेकिन एक चीज है कि बैंक निफ्टी में अब जो candle है वो देखे बहुत छोटे-छोटे candle हो रहा है यहां पर जो बायर है वो अग्जोस्ट हो रहा है और राइटर के पकड़ में धरे-दरे मार्केट आ रहा है आप से अगर आप आपको फ्री फोल लागो के बहुत ही नीची लगो 37,500 के लेवल तक आ सकता है 37,500 आ सकता है यहां पर शॉट नहीं करेंगे लेकिन हमारा एसा है एसा है जो हमें डेटा भी बता रहा है तो अगर हम FII की बात करें तो FII आज देखें कि FII ने उन्होंने कि दिसंबर मन्त में कुछ ज्यादा नहीं किया जैसे नॉम्बर में उन्होंने लग बाई किया था दिसंबर में वह बिल्कुल ही नीट्रल लगवर 4500 के इंकी एक्टिविटी रही अब तक का हो रहा दिसंबर में तो वह बहुँ ज़दा बाई यहां पर नहीं किया है और एक और मैं आपको fundamental analysis में बता रहा हूं कि bank nifty का जो price to book value हो बहुत high हो गया 2.88 यह बिल्खुल आपको यहां पर trade नहीं करता है bank nifty दोस्तों थोड़ा सा यह कोगी का issue है क्योंकि आप जब भी देखेंगे कि 2.78 2.65 के पास जब भी आता है तो bank nifty वहां से गिरा है आप देखेंगे 2.63 तो यह गिर के आपको नीचे है 2.59 यहां तक अभी बहुत ही उपर हो गया 2.59 से जब था तो गिर के बिल्कुल 2.59 maximum हुआ यहां के बाद फिर नीचे ही आया दखिए तो अभी बिल्कुल क्या है एकदम टॉप पे है इसका जो है अंडामेंटल का यह सपोर्ट नहीं कर रहा बाएक निफ्टी को सेम चीजे निफ्टी में भी है निफ्टी में 4.76 4.78 4.28 4.28 4.27 के पास से उपर जाता है तो बैंक उठी निफ्टी नीच आता अभी 4.34 चल रहा है और यह continuous आप देखें कि 4.44 यह भी था 30 नमबर हो और वहां से उपर नहीं गया maximum वहीं तक गया तो यह भी डेटा हमें इंडिकेट कर रहा है कि निफ्टी बैंक निफ्टी अभ पढ़ा है तो दोस्तों यह सब छोटा सा अपडेट रहा है अगर आप वो निफ्टी और बैंक निफ्टी में रेगुलर टेड करते हैं तो मेरा एक छोटा सा है टेलीग्राम ग्रूप आप महां पर जाके जॉइन कर सकते हैं मार्केट में रिवर्स देखें हम यहां सब कु चीजें यहां पर डिटेल में बात किया जाता है लाइव मार्केट में लाइव मार्केट में और आप अगर यह सब सारी चीजें सीखना चाहते हैं कि कैसे आटोनेट करना है बड़े पर लोके एक चोटा सा को समरा बहुत ही मिनिमम पैसे में लोग आप्शन्स के लिए प्रिट के ट्रेट नहीं करेंगे तो आप मुझे फटाफट इस नंबर के मैसेज कर सकते हैं ऑप्शन्स के क्लासिस हमारे 12 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों 12 दिसंबर यानि आपको कल से बिलकुल है यह अप्शन्स के लिए बहुत कम यह आपको पूरा फोल करसे तो एक छोटा सा यह अपडेट रहा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लागा तो जरूर लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ जरूर सेर करिए अगर आपके दोस्त भाई अगर कोई मार्केट में टेड करते हैं तो उनको इस चनल के बारे में जरूर बताईए ताकि उन जरूर सबाने उनीके साहा पर बाईसेर होता है जय हिंग जय भारत जय महापका